चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ एक्स का स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस का one equal to zero, x not equal to zero, x की जो वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, then the value of x plus का वन अपॉन में एक्स, यानी इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। तो अब देखिए अगर मैं इसको एक्स से यहाँ डिवाइड कर दूँ और इसको अगर मैं एक्स से इधर डिवाइड कर दूँ, यानी बोथ साइड डिवाइड कर दूँ, तो ये मेरे पास एक्स प्लस का वन अपॉन में एक्स और ये क्या हो जाएगा आपका, ये इससे कट जाएगा तो उधर जाकर ये थ्री हो जाएगा, यानी कि इसकी वैल्यू जो आ रही है थ्री आ रही है, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।